Hello guys, welcome back to my channel Messy Paper by K S. तो गाइस, राजस्थानी चित्रकला चैप्टर को आगे बढ़ाते हुए आज हम बात करेंगे मेवाड़ शैली के बारे में। इसके प्रीवियस वीडियो में मैंने राजस्थानी शैली के, राजस्थानी चित्रकला के बारे में जिक्र किया था और आज उसका पहला जो इसके अंतर्गत शैली आती है, बहुत सारी आठ शैली है जैसे कि मैंने बताया है इसके अंतर्गत। तो जो पहला शैली है मेवाड़ शैली, उसके बारे में आज जानेंगे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो मेवाड़ शैली का पहला जो क्वेश्चन है वो है, मेवाड़ शैली का प्रमुख केंद्र कौन सा है? तो मेवाड़ शैली का प्रमुख केंद्र उदयपुर तथा नाथद्वार है। क्वेश्चन नंबर टू, चोर पंचशिखा शैली का उद्गम किस शैली में माना जाता है? तो चोर पंचशिखा शैली का उद्गम मेवाड़ शैली में माना जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री, राजस्थान की कौन सी शैली विशुद्ध भारतीय है? तो राजस्थान की मेवाड़ शैली विशुद्ध भारतीय है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, मेवाड़ शैली किसके समय में अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंची थी? तो मेवाड़ शैली महाराजा जगत सिंह प्रथम के समय में अपने चरमोत्कर्ष, चरमोत्कर्ष तक पहुंची थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, मेवाड़ शैली का स्वर्ण युग कब माना जाता है? माना होगा फ्रेंड्स, मेवाड़ शैली का स्वर्ण युग कब माना जाता है? तो महाराणा कुंभा और जगत सिंह प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, संगीत राज किसका सचित्र ग्रंथ है? संगीत राज जो कि एक ग्रंथ है, तो वो किसका सचित्र ग्रंथ है, यानी चित्रित ग्रंथ है, किसने लिखा है संगीत राज को? तो महाराणा कुंभा, महाराणा कुंभा का सचित्र ग्रंथ है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, मेवाड़ शैली को गुर्जर शैली का नाम किसने दिया? तो मेवाड़ शैली को गुर्जर शैली का नाम पी एन चोयल ने दिया। Next question number eight, Rasik Priya Bihari Satsai भगवान भागवत पुराण को चित्रित किसने किया? ठीक है, ये जो तीन ग्रंथ है, ये तीनों ग्रंथ को चित्रित किसने किया? तो साहबदीन ने चित्रित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, मनोहर द्वारा चित्रित रामायण इस समय कहाँ है? तो मनोहर द्वारा चित्रित रामायण इस समय Prince of Wales museum Mumbai में है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, बोड़ी महल का निर्माण किसने किया? तो बोड़ी महल का निर्माण अमर सिंह द्वितीय ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, बड़े पात्रों पर चित्र बनाने की परंपरा किसने शुरू की? तो बड़े पात्रों पर चित्र बनाने की परंपरा महाराणा हमीर सिंह ने की है।
Next question number twelve, Mewar शैली में प्राकृतिक को किस रूप में चित्रित किया गया? तो मेवाड़ शैली को प्राकृतिक, मेवाड़ शैली में प्राकृतिक को अलंकारिक रूप में चित्रित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, मेवाड़ शैली का भवन किस रंग से बने हैं? तो मेवाड़ शैली के भवन सफ़ेद रंग के बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, देवगढ़ को प्रकाश में लाने का श्रेय किसे जाता है? तो देवगढ़ को प्रकाश में लाने का श्रेय श्रीधर अंधेरे को जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, साहबदीन और निसारदीन किस शैली के चित्रकार है? तो साहबदीन और निसारदीन मेवाड़ शैली के चित्रकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, साहबदीन और निसारदीन ने रागमाला का चित्रण कहाँ किया था? तो साहबदीन और निसारदीन ने रागमाला का चित्रण चावंड में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, मनोहर द्वारा मेवाड़ में रामायण कब चित्रित की गई? तो मनोहर द्वारा मेवाड़ में रामायण सोलह सौ उनचास ईस्वी में की। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एटीन, साहबदीन ने मेवाड़ में रसिक प्रिया कब चित्रित की? तो साहबदीन ने मेवाड़ में रसिक प्रिया 1630 में 1630 ईस्वी में चित्रित की। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, रागमाला, गीत गोविंद और नायिका भेद के चित्र सर्वप्रथम कहाँ चित्रित किए गए हैं? तो रागमाला, गीत गोविंद और नायिका भेद के चित्र सर्वप्रथम मेवाड़ शैली में चित्रित किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, मेवाड़ शैली का प्रिय विषय क्या था? तो मेवाड़ शैली का प्रिय विषय रागमाला था। इसमें राग रागनी के चित्र बने हैं। ठीक है, जो रागमाला है उसमें राग रागनी के चित्र बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, किशन का बाल स्वरूप गोवर्धन धारण चित्र किस शैली में चित्रित किया गया है? तो किशन का बाल स्वरूप रूप गोवर्धन धारण चित्र नाथद्वार शैली में चित्रित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, मेवाड़ शैली का प्रमुख विषय क्या था? तो मेवाड़ शैली का प्रमुख विषय रा, राधा कृष्ण या कृष्ण लीला था। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, मेवाड़ शैली के राजा किस धर्म के अनुयायी थे? तो मेवाड़ शैली के राजा वैष्णव धर्म के अनुयायी थे।
नेक्स्ट आते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर 24, मेवाड़ शैली का सर्वाधिक प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? तो मेवाड़ शैली का सर्वाधिक यानी सबसे अधिक प्रसिद्ध चित्रकार शहाबुद्दीन था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25, शहाबुद्दीन को और किस नाम से जाना जाता है? तो शहाबुद्दीन को शाहबादी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26, शहाबुद्दीन द्वारा चित्रित ग्रंथ कौन-कौन से हैं? तो शहाबुद्दीन द्वारा चित्रित ग्रंथ भाग, भागवत पुराण, पहला है भागवत पुराण, दूसरा है रसिक प्रिया, तीसरा है रामायण, चौथा है महाभारत, पांचवा है दुर्गा सप्तशती और छठा है वसंत विलास। ये सारे ही ग्रंथ शहाबुद्दीन द्वारा चित्रित किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27, पिछवई कला कहाँ से संबंधित है? पिछवई कला नाथद्वार से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28, उदयपुर किस लिए प्रसिद्ध है? तो उदयपुर पटचित्र के लिए प्रसिद्ध है। ये कपड़े पर बना चित्र, ये चित्र है कपड़े पे बनाया जाता है, तो ये कपड़े पे बना चित्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 29, मेवाड़ शैली के हाशिए प्रायः किस रंग के बने हैं? तो मेवाड़ शैली के हाशिए प्रायः लाल रंग के बने हैं। क्वेश्चन नंबर 30, मेवाड़ चित्रकला की प्राचीनतम कृति रूपासनाचर्यम की रचना कब हुई? तो मेवाड़ चित्रकला की प्राचीनतम कृति रूपासनाचर्यम की रचना 1423 ईस्वी में हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 31, डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी ने भारत में प्राप्त लघु चित्रों को कितने भागों में बांटा था? तो डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी ने भारत से, भारत में प्राप्त लघु चित्रों को दो भागों में बांटा था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 32, महाराणा भीम सिंह का जुलूस चित्र के चित्रकार कौन है? तो महाराणा भीम सिंह का जुलूस चित्र, ये चित्र का नाम है महाराणा भीम सिंह का जुलूस, ठीक है। तो ये चित्र साहबदीन ने चित, चित्र के जो चित्रकार है वो है साहबदीन, साहबदीन द्वारा यानी ये चित्र बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 33, राग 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 रागनी के चित्र के उदाहरण सर्वप्रथम किस ग्रंथ में प्राप्त हुए हैं? तो राज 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 सॉरी राग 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 रागनी के चित्र 1550 ईस्वी में गुजराती कल्पसूत्र ग्रंथ में प्राप्त हुए हैं। तो गाइस ये रहा मेवाड़ शैली से जितने भी रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, क्वेश्चंस आंसर इतने ही है, इतने ही पढ़ने हैं और इसी के बीच से आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चंस आएंगे। और हाँ, एक बात का ख्याल रखें कि मैं जितना बताती हूँ वो सिलेक्टेड रहते हैं, मतलब इसी से आपके एग्ज़ाम में आएंगे, तो प्लीज़ उतना ज़रूर लर्न करें। अगर आप एक्स्ट्रा नहीं कर रहे हैं लर्न, एक्स्ट्रा कोई बुक से नहीं पढ़ रहे तो कोई बात नहीं, लेकिन जितना मैं पढ़ा रही हूँ अगर आप वीडियोस देख रहे हैं तो उतना तो पक्का लर्न कर ले। और अभी तक जैसे कि बार बार मुझसे पूछा जा रहा है कि मैम जो फॉर्म है BFA का, bachelor in fine art entrance का फॉर्म कब आएगा, तो यहाँ पे बता दूँ या कब तक आएगा, या एक होता है कि एक महीने बाद, दो महीने बाद आएगा, कब तक आएगा। तो यहाँ पे मैं बता दूँ कि ना तो अभी कोई फॉर्म का नोटिफिकेशन आया है और कब तक आएगा इसका भी कोई आइडिया नहीं है। मे बी एक दो महीना के अंदर आ जाना चाहिए, लेकिन ये मे बी मैं मतलब एक एज अ संभावना कह रही हूँ, लेकिन इसका भी कोई आइडिया नहीं कि कब तक आएगा। और अभी तक तो फ़िलहाल बिल्कुल नहीं आया है। और इसके लिए तो आप बेफिक्र रहे कि अगर आएगा तो मैं अपडेट कर दूंगी आप लोगों को, आ, वीडियो के थ्रू ज़रूर अपडेट करूंगी। तो इसके लिए आप बिल्कुल बेफिक्र रहे, जब भी आएगा फॉर्म बिल्कुल मेरे चैनल के through, Messi paper by K S के चैनल के थ्रू आपको अपडेट ज़रूर मिलेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया हो। Please like, comment and share ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और साथ ही अगर आप BFA की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो प्लीज़ सारे के सारे वीडियोस देखिए, सारे के सारे वीडियोस अगर आप मेरे प्लेलिस्ट में जाएंगे, यूट्यूब का जो चैनल है मेरा, उसके प्लेलिस्ट में जाइए, आपको सारे के सारे चैप्टर्स के वीडियो अलग-अलग मैंने बना रखे हैं, तो आप लोग को अलग-अलग आराम से ईजिली वहाँ पे अवेलेबल मिलेगा। तो जाइए और देखिए और पढ़िए, क्योंकि अब समय बहुत ज़्यादा नहीं बचा है आपके पास। तो अगर आपको आ, क्लियर करना है BFA entrance तो आप अच्छे से अभी से पूरी की पूरी मेहनत करें, वरना बाद में एकदम से लास्ट में सोचेंगे कि पढ़ के हो जाए तो नहीं होगा, क्योंकि बहुत सारे चैप्टर्स है इसके अंतर्गत पढ़ने को, बहुत सारी चीज़ें हैं। और आप जानते हो अलग यूनिवर्सिटी का तो चलो ठीक है फिर भी, लेकिन BHU में अगर आप क्वालिफाई करना चाहते हो तो थ्योरी बहुत टफ होता है। सबसे पहले आपको थ्योरी ही क्वालिफाई करना होता है। अगर आप थ्योरी क्वालिफाई नहीं कर पाए तो प्रैक्टिकल में नहीं बैठने दिया जाएगा। तो इसीलिए, और बहुत टफ भी माना जाता है, बहुत आ, मतलब आ, अच्छा से, मतलब बहुत टफ तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एंट्रेंस के एग्जाम में BHU में। तो हाँ, अच्छे से पढ़िए, बहुत ही ज़्यादा अच्छे से पढ़िए। तो चलिए गाइस, अब वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करती हूँ। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। और यहाँ पे एक और चीज़, सॉरी मैं एक और चीज़ ऐड करना चाहूँगी कि चलिए कोई बात नहीं, तब तक मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखें, नमस्ते।